Welcome on Easy Learning. Now I am going to explain a poetess Sarojini Naidu in this part of the video. Sarojini Naidu जिनका जन्म 1879 में हुआ था और जिनकी डेथ 1950 में हुई थी, इसे इंडिया की नाइटिंगल या भारत की बुलबुल कहे जाते हैं। वो एक पोएट थे, साथ में नेशनलिस्ट थे, राष्ट्रवादी थे, फाइटर फॉर वुमेन्स राइट मतलब महिलाओं के अधिकार के लिए लड़ने वाले थे, एंड नेशन बिल्डर और जो है राष्ट्र को बनाने वाले भी थे। Her three volumes of poems the golden threshold, उनकी पोएम की जो तीन वॉल्यूम है, जो पहला है द गोल्डन थ्रेशोल्ड जो 1905 में लिखा गया था, द बर्ड ऑफ टाइम जो 1912 में लिखा गया था, एंड द ब्रोकन विंग जो 1912 में लिखा गया था, वह received warmly across the world, इसे पूरी दुनिया में बहुत ही गर्मजोशी के साथ स्वागत किया गया। Commenting on her first volume of poem, the Times wrote, कहते हैं उनकी पोएम की जो पहली वॉल्यूम है जब उनका प्रकाशन हुआ तो उस पर टिप्पणी करते हुए, कमेंटिंग करते हुए टाइम्स ने लिखा। टाइम्स जो है किसी अखबार का नाम भी हो सकता है। क्या लिखा उन्होंने? Her poetry seems to sing itself as if her swift thoughts and strong emotions spring into lyrics of themselves. कि उनकी पोएट्री जो है उसमें वो ऐसी गा, गीत गा, गाती हुई मालूम पड़ती है खुद को, मानो की, एज if मतलब मानो की, हर स्विफ्ट थॉट, उसकी जो जल्दीबाजी जो उसकी विचार है, जो विचार को जल्दीबाजी में प्रकट करना चाहती है, स्विफ्ट थॉट, और जो उसकी मजबूत जो आवेग है, इमोशंस है, वो जो है उसकी लिरिक्स में जो है झलकती है। स्प्रिंग मतलब झलकना, ऑफ देमसेल्व्स मतलब खुद की लिरिक्स में मतलब झलकती है, दिखाई पड़ती है। द ग्लासगो हेरल्ड ऑब्जर्व्ड, ग्लासगो के हेरल्ड ने यह ऑब्जर्व किया, क्या ऑब्जर्व किया? The pictures are of the east it is true, मतलब ईस्ट की जो पिक्चर्स है वह सत्य है, क्या है? ट्रू है। But there is something fundamentally human in them that seems to prove that, लेकिन मौलिक रूप से अगर देखा जाए तो कुछ ऐसा चीज है ह्यूमन में जो है that seems to prove that, जो कि यह प्रूव करना के लिए मालूम करते हैं कि the best songs knows nothing of east and west, कि अगर आप बहुत अच्छा सॉन्ग्स को लिखते हैं तो वो ईस्ट और वेस्ट में क्या डिफरेंस है वो नहीं मानती है। Impressed with her second volume with a grayer music, कहते हैं ग्रेयर म्यूजिक के साथ उनकी जो सेकंड वॉल्यूम थे उससे प्रभावित होकर के, इम्प्रेस्ड होकर के, The Yorkshire Post remarked, Yorkshire Post ने जो है इसके ऊपर रिमार्क किया। क्या रिमार्क किया? कि Mrs Naidu has not only enriched our language, कि मिसेस नायडू ने हमारी भाषा को ही समृद्धि नहीं किया, but has enabled her to grow into intimate relation with the spirit, बल्कि उन्होंने उस भाषा को जो है, जो उत्साह है या जोश है, स्पिरिट है, उसके साथ भी एक फ्रेंडली रिलेशन, मित्रवत जो रिश्ता होता है, उसको बढ़ाने में योग्य बनाया। ग्रो मत इनटू मतलब बढ़ाना और इनेबल मीन्स योग्य बनाना। और स्पिरिट के साथ साथ इमोशंस को भी जोड़ा इन्होंने, मिस्टिसिज्म को भी जोड़ा इन्होंने, और ईस्ट की जो चमक धमक है, दी ईस्ट का मतलब ईस्ट में जैसे हमारे इंडिया हो गए, पाकिस्तान, ये ईस्टर्न कंट्री है, तो हम लोग ईस्ट के वासी हैं, तो इसलिए यहाँ पे ईस्ट है, तो ईस्ट की जो चमक धमक है उसको भी दिखाया। अब मिस्टिसिज्म क्या होते हैं, जिसमें कि आपको बहुत ही गूढ़ बातें लिखी हुई होती है, बहुत ही रहस्यमयी बातें लिखी हुई होती है। The present poem is an avowal of the poet's firm faith in the God. मतलब प्रेजेंट पोएम जो है वो पोएट का जो एकदम मजबूत जो विश्वास है ईश्वर में, उसका एक स्वरूप है, अबावल है। Sarojini Naidu expresses her inmost fear and prays to God to guide her thoughts darkness. Sarojini Naidu क्या करते हैं, अपने जो अंदर की जो डर है उसको बताते हैं और गॉड से प्रे करते हैं कि उनकी जो अंधेरे में जो उनकी थॉट है, जो अंधेरे में थ्रू मतलब अंधेरे से जो होकर के जो वो गुजर रहे हैं, आ, वो, वो उस अंधेरे से कैसे बचे, उसके लिए वो रास्ता दिखाए।